Hello and अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to the ongoing lecture series on C plus plus. हमने जो लास्ट टॉपिक्स पढ़े थे उसके बाद हमारा आज का जो टॉपिक है एरे विद इन अ क्लास है। एरे विद इन अ क्लास की जब हम बात करते तो हमें कुछ चीज़ें यहाँ पे समझना बहुत ज़रूरी होता है। एरे को हम एक क्लास में एज मेंबर डिक्लेयर करते हैं। हमें तीन चीज़ों का खास ख्याल यहाँ पे रखना है। नंबर वन इज़ कि हम एरे का सिंटेक्स कैसे लिखते हैं क्लास के अंदर। नंबर टू हम मेंबर फंक्शन कैसे बनाते हैं और नंबर थ्री हम उन मेंबर फंक्शंस को कैसे कॉल करते हैं मेन फंक्शंस के अंदर। अगर ये तीन चीज़ें आपको क्लियर है और जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि मैं एरे को हम एज मेंबर इसमें डिफ़ाइन करते हैं क्लास के अंदर, अगर ये चीज़ें आपको क्लियर है तो आपको बहुत आसानी के साथ समझ आ जाएगा कि एरे विद इन अ क्लास कैसे हम प्रोग्रामिंग करते हैं और कैसे प्रोग्राम्स बनाते हैं। आगे चलते हैं और सीखते हैं हम कैसे इसका सिंटेक्स लिखते हैं और कैसे इसका प्रोग्राम आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। जब हम बात करते हैं एरे विद इन अ क्लास तो सबसे पहले हमें क्लास को डिफाइन करना होता है कि क्लास कैसे डिफाइन करते हैं। मैंने यहाँ पे लिख दिया है क्लास, क्लास नेम। क्लास हमें लिखना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि क्लास की वजह से, क्लास लिखने की वजह से ही हमें पता चलता है या कंपाइलर को पता चल जाता है कि ये चीज़ जो हम लिख रहे हैं ये क्लास है बेसिकली। उसके बाद क्लास का नेम आप कोई भी नाम दे सकते हो, चाहे आपका स्टूडेंट क्लास हो, चाहे आपका टीचर क्लास हो, चाहे आपका व्हीकल क्लास हो, whatever class it it is you can give name here. तो हम यहाँ पे क्लास डिफाइन करते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी एक बार सिंटेक्स में समझाया था कि क्लास को कैसे डिफाइन करते हैं। उसके बाद हम ब्रेसेस स्टार्ट, ये बेसिकली सिंटेक्स है एरे विद इन ए क्लास को डिफाइन करने के लिए सिंटेक्स है, इस सिंटेक्स को आप समझ लीजिए। उसके बाद ब्रेसेस स्टार्ट कर देते हैं हम। ब्रेसेस स्टार्ट करने के बाद डेटा मेंबर जो है, डेटा मेंबर को आपने डिफाइन करना है। डेटा मेंबर आप कुछ भी हो सकता है, चाहे वो जो एरे टाइप बेसिकली होगा, चाहे इंटीजर टाइप हो, चाहे कैरेक्टर टाइप हो, फ्लोट टाइप हो, किसी भी टाइप का जो है वो आप एरे बना सकते हो और उसका यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद डेटा टाइप, चाहे वो इंटीजर है, चाहे कैरेक्टर है, चाहे फ्लोट है, जिस तरीके का भी है डेटा टाइप वो आप यहाँ पे लिखोगे और एक नेम दोगे आप इस एरे को, इस जो आपने एरे डिक्लेयर किया उसको एक नाम दे दोगे, चाहे वो स्टूडेंट एरे है, चाहे वो व्हीकल एरे है, चाहे वो टीचर एरे है, कोई भी कोई भी वेरिएबल है जो आपको लेना है इस प्रोग्राम के अंदर, उसका आप नाम दे दोगे और उसका साइज़ भी यहाँ पे डिक्लेयर करोगे। साइज़ डिक्लेयर करने के बाद ही पता चल जाता है कि इस एरे के अंदर कितना साइज़ है और कितना डेटा जो हम इसमें फिट कर सकते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं एक्सेस स्पेसिफायर्स के ऊपर। एक्सेस स्पेसिफायर्स जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में समझाया था कि ये एक्सेसिबिलिटी होती है कि किस डेटा को कितना एक्सेस कर सकते हैं हम। तो इसमें हम आ, कोई भी आ, जो है वो स्पेसिफायर ले सकते हैं, चाहे वो पब्लिक हो, चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे वो प्रोटेक्टेड हो, जो भी आपने इसमें एक्सेस स्पेसिफायर लेना है वो आप ले सकते हो। उसके बाद उसके बाद हमने डेटा मेंबर को लेना है, ठीक है। एक्सेस स्पेसिफायर डालने के बाद डेटा मेंबर को लिया और मेंबर फंक्शन जो भी उसका मेंबर फंक्शन होगा उसको डिक्लेयर करना है और अपने ब्रेसेस बंद करके सेमीकॉलन डाल देना है। तो ये दो जो था ये जनरल सिंटेक्स है किसका, एरे विद इन अ क्लास का। अब हम इसी चीज़ को एग्जाम्पल लेके समझ लेते हैं आगे।
एग्जाम्पल के थ्रू हमें ज़्यादा समझ आ जाता है। जैसे कि मैंने पहले भी सिंटेक्स में लिखा था क्लास, क्लास के आगे आप क्लास का नाम लिख सकते हो, कोई, कोई भी नाम जो आपने रखना हो। फ़िलहाल तो मैंने यहाँ पे स्टूडेंट रख दिया, स्टूडेंट क्लास, और मैंने इस क्लास का नाम जो है यहाँ पे लिख दिया क्लास के आगे। उसके बाद जो चलते हैं अकॉर्डिंग टू सिंटेक्स, मैंने वहाँ पे आपको बताया था कि यहाँ पे हम डिक्लेरेशन कर देते हैं किसी भी एरे का। हमने यहाँ पे एरे विद इन क्लास करना है, तो मैंने यहाँ पे int roll number, int roll जो है और उसका साइज़ यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया और उसको सेमी कॉलन लगा के बंद कर दिया। और यहाँ कमेंट्स में मैंने लिखा है एरे विद इन अ क्लास, ठीक है। तो उसके बाद दूसरा एरे हम इसमें डिक्लेयर कर देते हैं character name size and character name size and जो उसकी उसकी लिमिट है। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा बहुत समझाऊंगा कि इस चीज़ को हम स्ट्रिंग स्ट्रिंग कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम टू डायमेंशनल एरे ले लेते हैं, आप सिंगल भी ले लेते हो। जैसे मैंने सिंटेक्स आपको इसीलिए दिखाया कि जहाँ पे हम दो एरेज को लेते हैं कि ताकि आपको समझ आ जाए ये चीज़ भी। साथ में यहाँ पे आप सिंगल भी ले सकते हो array within a class, single array within a class, मगर मैं यहाँ पे डबल ले रहा हूँ, double array within a class, ताकि आपको ये चीज़ भी समझ आ जाए। और सिंगल तो ऑटोमेटिकली आपको समझ आया होगा। यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने टू डायमेंशनल एरे का इस्तेमाल किया ताकि आपको ये चीज़ भी समझ आ जाए। तो कैरेक्टर के अंदर जो स्ट्रिंग्स होती है, तो यहाँ पे हमने पहले स्ट्रिंग का साइज़ देना होता है और स्ट्रिंग के अंदर कितने कैरेक्टर्स होंगे तो उसका भी साइज़ देना पड़ता है। तभी मैंने इसमें ये चीज़ ले लिया ताकि आपको ये समझ आ जाए। उसके बाद एक्सेस स्पेसिफायर जो मैंने आपको सिंटेक्स में भी कहा था, और यहाँ पे हमें दो फंक्शंस इस्तेमाल करनी होती हैं, एक void get data, void display. ये दो फंक्शंस हमें किस लिए लगती है। वॉइड गेट डेटा से हम डेटा को ले लेते हैं इसके अंदर, एरे के अंदर, और वॉइड डिस्प्ले डेटा, वही डेटा जो है वो डिस्प्ले हो जाता है। ये बेसिकली फंक्शंस है। तो पीछे थोड़ा चले जाते हैं हम, जहाँ पे मैंने सिंटेक्स में लिखा था कि हम यहाँ पे डेटा मेंबर लिखते हैं, उसके बाद मेंबर फंक्शन लिख देते हैं। मगर ये ज़रूरी नहीं है कि हम यहाँ पे डेटा मेंबर लिखें, मगर लिख भी सकते हैं, तभी मैंने सिंटेक्स में वो लिखा था। इस इसकी वजह ये है कि हम हमेशा क्या करते हैं कि डेटा मेंबर को हम प्रोटेक्टेड ही रखते हैं, क्योंकि ताकि वो बाहर से एक्सेस ना हो जाए। That is why कि हम डेटा मेंबर को ऊपर लिख देते हैं कि, और यहाँ पे कुछ भी एक्सेस स्पेस पर नोटिफाइड नहीं है, that means कि this database is automatically private, ठीक है। और इसी वजह से हम यहाँ पे डेटा मेंबर नहीं लिखते हैं ताकि वो वो एक्सेसिबल ना रहे, ताकि उसमें अल्ट्रेशन ना हो जाए। अदरवाइज़ हम लिख सकते हैं इसके अंदर भी data member. Thank you for watching. I hope आज का कॉन्सेप्ट जो है सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, ये आपको समझ आ गया होगा। इसके बाद हमने जो है फंक्शंस का कॉन्सेप्ट देखना है कि फंक्शंस को हम कैसे डिफाइन करते हैं एरे के अंदर।